Hello everyone and welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे French fries. तो यहाँ पे मैंने चार आलू लिए। सबसे पहले इसकी ऊपर की लेयर जो है इसको पीलर की हेल्प से निकाल देंगे। तो French fries के लिए बेसिकली एक स्पेशल टाइप के आलू रहते हैं, कुफरी चिप्सोना नाम की वैरायटी रहती है। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको मैं कौन से भी आलू से आप कैसे crispy French fries बना सकते हो वो बताऊंगी। तो यहाँ पे ये नॉर्मल से ही आलू है, इसकी वैरायटी मुझे पता नहीं है। तो देखिए अब इस तरह से हमें इसे कट कर लेना है। अगर आपके घर में चिप्सर अवेलेबल है तो आप उसी से भी कट कर सकते हो या फिर इस मेथड से। ये मेथड सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट है। तो इस तरह से हम सभी आलू को कट कर लेंगे और इसे एक बार अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि जो भी इसके ऊपर एक्स्ट्रा का स्टार्च रहेगा वो सारा निकल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने तीन पानी से इसे वॉश करा था अच्छे से। जब तक हमें इसे वॉश करने के बाद ऐसा क्लियर वाटर नहीं मिलता तब तक हमें इसे वॉश कर लेना है। तो यहाँ पे अभी इसका स्टार्च पूरा निकल गया है। तो जो भी अभी एक्स्ट्रा स्टार्च रहेगा वो हम बॉईल करके निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच नमक डाला है। इस पानी में हम आलू को बॉईल कर लेंगे। तो एकदम हाई फ्लेम पे हमें शुरुआत में बॉईल नहीं करना है। पहले हम गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम रखेंगे और अपने आप इसका स्टार्च का मतलब जितना भी स्टार्च है वो ऊपर जमा हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये टाइम लैप्स में शूट करा था इसीलिए फास्ट दिख रहा है। तो इस प्रोसेस में आपको पाँच से दस मिनट लग जाएंगे। तो उंगली डाल के चेक करना है। तो जब आप इसमें उंगली नहीं डाल पाओगे तब आपको गैस की फ्लेम बंद करना है और ये सारे जो हमारे फिंगर चिप्स है, French fries है, इन्हें निकाल देना है बाहर। तो अभी इन आलू में से सारा स्टार्च निकल चुका है, लेकिन ये पूरी तरह से कुक नहीं मतलब पक्के नहीं है। तो इसे एक बार हम हाई फ्लेम पे बॉईल कर लेंगे। इसमें भी मैंने थोड़ा सा नमक डाला है। तो बस ये लास्ट टाइम हम इसे बॉईल करेंगे। इसके बाद ये अच्छे से पक जाएंगे, then fry करने के लिए रेडी हो जाएंगे। यहाँ पे अब आप देख सकते हो थोड़ा सा कच्चापन है इनमें। तो एक बार इसे हाई फ्लेम पर बॉईल कर लेते। मैंने बहुत सारे मेथड से French fries बना के देखी है, लेकिन कभी भी परफेक्ट नहीं बनती। तो ये रेसिपी भी मैंने यूट्यूब से ही सीखी है, लेकिन उनकी रेसिपी थोड़ी सी अलग है और इसमें मैंने थोड़ा सा चेंज करा है। तो ये देखिए यहाँ पर ये बॉईल हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें निकाल देंगे और जो भी हमारा किचन टॉवल रहता है ना उसे हम इस मतलब उस पर हम इसे सुखा लेंगे, अच्छे से ड्राई होने देंगे। आप चाहे तो इसे फ़ैन के नीचे भी रख सकते हो। तो ये देखिए ये अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अभी अच्छे से ड्राई होने के बाद ऊपर से हम थोड़ा सा कॉर्न स्टार्च लगा लेंगे ताकि एकदम क्रिस्पी बन जाए। तो जिनकी मैंने रेसिपी आपको पता होगा शायद उनका चैनल कुकिंग शुकिंग नाम से, तो उनकी रेसिपी थोड़ी सी अलग है और मैंने थोड़ा सा ट्विस्ट करा है मेरी रेसिपी में। तो कॉर्नफ्लावर लगाने के बाद अब हम तेल को गर्म कर लेंगे और इन्हें एक बार फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे अब हम इन फ्राइज़ को एक ही बार में पूरा फ्राई नहीं करेंगे, मतलब पार्शियल फ्राई करेंगे और फिर उन्हें बाहर रखेंगे थोड़ी देर, या फिर आप उसे फ्रिज में भी रख सकते हो दस मिनट के लिए।
और फिर एक बार फ्राई करेंगे। तो किसी भी ठंडी चीज़ को फ्राई करने से वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। और जब हम रेस्टोरेंट में, कैफ़े में वगैरह जाते तो ऑर्डर देने के बाद वो हमें फटाक से बना के देते, तो वो भी इसी मेथड को फॉलो करते। पहले पार्शियली फ्राई करते, फिर ड्राई करते और देन फ्रीज़र में स्टोर करके रखते और जब भी मतलब उनको ऑर्डर वगैरह आए तो इसी तरह से फ्राई करके देते। तो आप भी इसे स्टोर करके रख सकते हो। जब भी आपके घर में फ्रेंड्स आए, मेहमान आए, तो आप इसे फटाक से बना करके सर्व कर सकते हो। जैसे हम बाहर के नगेट्स के पैकेट वगैरह ऑर्डर करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह। तो यहाँ पे ये देखिए पार्शियली फ्राई हो चुके हैं, तो मैं इसे निकाल दे रही हूँ और 10-15 मिनट के लिए इसे हम बाहर ठंडा होने के लिए रख देंगे। आप चाहे तो थोड़ी देर मतलब आधा घंटा फ्रिज में भी रख सकते हो, लेकिन मैंने नहीं रखा था, बाहर ही ऐसे ही ठंडा होने दिया। और फिर एक बार ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया और इस ऑयल में हम अब French fries को गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। ये रेसिपी थोड़ी सी टाइम टेकिंग ज़रूर है, लेकिन इससे आपकी फ्राइज़ एकदम बढ़िया बनेंगी, बिल्कुल MacD जैसी। तो बाहर इतने पैसे क्यों वेस्ट करना, जब घर में हम एकदम हाइजीन मेंटेन करके और कम पैसों में ये सारा सब कुछ बना सकते हैं। तो, तो यहाँ पे आज मेरी फ्राइज़ की क्वांटिटी कम थी, इसीलिए मैंने सारे मतलब डबल फ्राई कर दिए। तो इस रेसिपी से आपके फ्राइज़ एकदम परफेक्ट बनेंगे, मतलब ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम फ्लफी, मतलब खाकर मज़ा ही आ जाएगा। तो यहाँ पे बातों बातों में आप देख सकते हो हमारे फ्राइज़ ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके। तो अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे और निकालने के बाद तुरंत ही सारे मसाले डाल देंगे। यहाँ पे मैंने चाट मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक डाला है। आप चाहे तो सिर्फ नमक डाल सकते हो या सिर्फ चाट मसाला डाल सकते हो, लेकिन सारे मसाले डालने के बाद इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ पे मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुनाऊंगी, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने थे ये। तो इस मेथड से French fries ज़रूर बना के देखिए और ये वीडियो रेसिपी अच्छा लगा हो तो इसे एक लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब बटन को ज़रूर क्लिक कीजिए। हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ये वीडियो आपने एंड तक देखा उसके लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.